दोस्तो अज संडे हैं और संडे स्पेशल कुछ होना चाहिए है के नहीं? आज हम गुमने आया हैं हमारे सिस्टर लोग के घर पे तो संडे स्पेशल रेसिपी में चिकन मसाला करी बनता है बोस आप सबको हमारे चैनल पे फिर से बहुत-बहुत स्वागत है अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शियर कीजिएगा अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देजिएगा हमने लिए हैं इस रेसिपी के लिए एक किलो चिकन अब चिकन में हम थोरी सी निम्बू नीचो देंगे फाइन चॉप कर लिये हैं, अधरत और लैसुन को भी पीस लिये हैं, अब गरम कराये पे डाल लिया है कोकिंग आल, तेल पे जाएगा भी लॉंग लैची और दाल चिनी, एड़ करेंगे कुछ दाने गोल मिर्च के, अब जाएगा कराये पे कटेवे प्यांच, प्यांच को थ थोरी से फ्राइ करने के बाद, अट करेंगे कटेवे प्यांच, प्यांच के साथ एड़ करेंगे, पीसे हुए अधरत और लैसौन, उसके बाद करेंगे लिया हैं, पांच मिनिट तक धकन से ठक के पकाएंगे लेजिए पांच मिनिट हो गई है थोड़ी से सॉंट ले और उसके बाद एड करेंगे मसाले पाउडर मसाले पाउडरों में हमने लिया है एक बरी चमच गर्म मसाला पाउडर एक बरी चमच रेच चिली पाउडर हल्दी पाउडर, कास्मे लाल मिच पाउडर और चिकन मसाला पाउडर मसाले पाउडरों को एक साथ दाल देने के बाद सारे मसाले पाड़ों के साथ चिकन को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे एड़ करेंगे नमक स्वार की हिसाब से एड़ करेंगे टोमेट पीरे एड़ करेंगे थोड़ी चीनी पांच मिनिट धक्कन से धक्के पका लें ताकि मसाले अच्छी तरह पक जाएं एड़ करेंगे हरे मिट्ट एड़ करेंगे पानी ग्रेवी के लिए अब फाइनली धकन से धकके करीब 10 से 15 मिनिट टक हाई फ्लेम में पकाएंगे लीजे 15 मिनिट हो गई है और हमारे ग्रेवी भी का रहा हो गई है अब फाइनली डालेंगे इसमें मैंगे मसाला मैजिक टेस्ट के लिए क्या स्टाप के फ्लेम को कर दिया है बन चलिए सर्व करते हैं गर्णिश करेंगे थोरी सी हराद नया पत्ता थोरी सी कटेवे प्यांच और थोरी सी कटेवे स्प्रिंग आनियन से चलिए रेडी है हमारे संडी स्पिशल चिकन मसाला कारी और सब के लिए प्लेट लगाते हैं चावल के साथ तो चलिए सब के आपिनियन लेते हैं आखिर रेसिपिक कैसे बनी ये है मेरे सिस्टर इनलो का बेटा सौनबीर रेसिपिक कैसे बनी और ये है मेरा बेटा मास्तर आयूस सिंग आयूस बताओ रेसिपिक कैसे लगी और ये रही मेरे सिस्टर इनलो चलिए बताइए सिस्टर लो जी रेसिपी कैसे बनी चलिए आप लोग भी ट्राइ कीजिए इस मसाले डार टेस्टी स्वाधिस रेसिपी को और पूरे परिवर्ग के साथ इसका टेस्ट का मजा लिजिए मिलते हैं अगले वीडियो पे एक और नए रेसिपी के साथ तब तक लिए बाई बाई